जय हिंद। इस वीडियो में पावर सेक्टर के दो शानदार दमदार स्टॉक और इन दिनों काफ़ी चर्चा में रहने वाले स्टॉक tata power और adani power के बारे में बात करेंगे। आपको बताऊंगा कि आपका इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में क्यों होना चाहिए, लेकिन आपके मन में यह सवाल आ सकता है कि सिर्फ पावर सेक्टर पर ही जोर क्यों दिया जा रहा है, तो इसका जवाब अभी सुन लीजिए। देखिए, पावर सेक्टर FMCG और फार्मा सेक्टर के बाद तीसरी वो काम की सेक्टर है जिसकी ज़रूरत लोगों को हमेशा पड़ेगी। चाहे लॉकडाउन लग जाए, चाहे प्रलय आ जाए, लोगों को इसके प्रोडक्ट और इसकी सर्विसेज की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। और जब हम पावर सेक्टर की बात करते हैं तो उसमें रिन्यूएबल एनर्जी भी आता है, जिसका डिमांड फ्यूचर में काफ़ी बढ़ने वाला है। इसलिए पावर सेक्टर और पावर सेक्टर की कंपनियों पर हमें ध्यान देना चाहिए। अब दूसरा सवाल आपके मन में ये आ सकता है कि पावर सेक्टर में और भी कंपनियां हैं, लेकिन हम सिर्फ tata power और adani power की ही बात क्यों कर रहे हैं, तो इसी का जवाब इस वीडियो में एकदम आसान भाषा में दूंगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आता है लॉलीपॉप स्टॉक, जिसको पेनी स्टॉक कहा जाता है, जिसमें Reliance power, JP power, Suzlon energy, Urja global और ओरिएंट ग्रीन जैसे तमाम दूसरी कंपनियाँ शामिल हैं। देखिए, इसका शेयर प्राइस बहुत कम है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग और खासकर जो नए लोग शेयर बाजार में आते हैं वो इस ट्रैप में फंस जाते हैं। उनको लगता है कि पेनी स्टॉक है, कम पैसा में ज़्यादा शेयर्स मिल जाएगा, इसमें इन्वेस्टमेंट कर दो। लेकिन आपको समझना चाहिए कि आप 1000 के एक स्टॉक खरीदिए, चाहे 1000 का 100 स्टॉक खरीदिए, अगर रिटर्न ऑन इक्विटी 1000 वाला का ज़्यादा है तो आपको साल भर में वो 1000 वाला स्टॉक जितना कमा कर देगा उतना ये 100 स्टॉक्स कमा कर नहीं दे पाएंगे। सभी पेनी स्टॉक्स खराब नहीं होते हैं, लेकिन पेनी स्टॉक को मल्टीबैगर बनने में टाइम लगता है, आपको समय देना होगा। और पेनी स्टॉक चलते हैं बेसिकली न्यूज और ऑपरेटर्स के द्वारा। जब कोई अच्छा न्यूज या बढ़िया क्वार्टर रिजल्ट आता है तो ऑपरेटर्स उसके शेयर प्राइस को बढ़ाकर ऊपर ले जाते हैं, अच्छा खासा कमाई होने के बाद फिर उसको गिरा देते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपको राजा बनना है तो आपको क्वालिटी स्टॉक की तरफ मूव करना होगा। पेनी स्टॉक से आप राजा नहीं बन सकते, शॉर्ट टर्म में अच्छा कमा सकते हैं, लेकिन उससे कुछ खास होगा नहीं। अब दूसरा होता है गवर्नमेंट स्टॉक्स। गवर्नमेंट की जो कंपनियां होती हैं, जिसमें आप देखेंगे पावर ग्रिड, NHPC और NTPC। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कंपनियों के नाम भी नहीं जानते होंगे, लेकिन ये भी पावर सेक्टर की कंपनियां हैं। देखिए, मैं गवर्नमेंट कंपनियों को प्रेफर इसलिए नहीं करता हूं क्योंकि ये जो लोग अपने पोर्टफोलियो में इस स्टॉक को रखते हैं वो बेसिकली सिर्फ डिविडेंड पाने के लिए रखते हैं, क्योंकि ये जितने भी स्टॉक हैं साल में 3-4 बार कम से कम डिविडेंड देते हैं। और दूसरी बात कि इसमें कोई रिस्क नहीं होता है, गवर्नमेंट की कंपनी है तो डूबेगा नहीं, जबकि पेनी स्टॉक में डूबने का खतरा रहता है। और तीसरी बात यह है कि इसमें हाई रिटर्न नहीं मिलता है, रिटर्न बहुत कम मिलता है, लेकिन पैसा आपका सेफ रहता है और साल में 3-4 बार डिविडेंड मिलता है तो उससे कमाई हो जाता है। लेकिन इससे भी आप देखिए, डिविडेंड के कमाई से आप अमीर नहीं बन सकते हैं। अमीर बनना है तो क्वालिटी स्टॉक की तरफ आना होगा। और क्वालिटी स्टॉक मतलब क्या, adani power और tata power. एक तो ये हाई रिटर्न देते हैं, और हमें एज ए शेयर होल्डर्स क्या चाहिए, हम जिस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस कंपनी का शेयर प्राइस दिन दूना रात चौगुना बढ़े, हम इसी में खुश रहते हैं। और रही बात डिविडेंड की, तो ये कंपनी भी डिविडेंड देती ही देती है। अब रहा बात इस सरकारी कंपनी को इतना साल में 3-4 बार डिविडेंड नहीं देता है, लेकिन tata power की बात करें तो कम से कम साल में 2 बार तो ये डिविडेंड दे ही देता है। और इसमें देखेंगे तो इसमें भी आपका पैसा सेफ एंड सिक्योर रहता है, इसमें भी डूबने का कोई डर नहीं है। अब समझिए, adani power की बात करते हैं तो हम लोग जानते हैं adani power अडानी ग्रुप का ही एक कंपनी है। और अडानी ग्रुप की बेसिकली दो कंपनियां हैं पावर सेक्टर में, एक अडानी ग्रीन एनर्जी और दूसरा adani power. पहले अडानी ग्रीन एनर्जी की बात करते हैं, फिर adani power के बारे में बात करेंगे।
समझिए, Adani green energy renewable energy producer और जनरेशन का काम करते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी की जब हम बात करते हैं तो उसमें वाइंड टर्बाइन और सोलर पावर से जो बिजली बनाया जाता है उसकी बात की जा रही होती है। और वाइंड टर्बाइन सोलर पावर से जो बिजली बनती है ये नवीनीकरणीय ऊर्जा के स्रोत है, यानी कि इससे दोबारा बिजली बनाया जा सकता है, इसलिए इसको रिन्यूएबल एनर्जी कहते हैं। समझिए, अभी अडानी ग्रीन का शेयर प्राइस है, एक शेयर का प्राइस है 2883 रुपया, जबकि आप पिछले साल अगस्त में देखेंगे तो पिछले साल अगस्त में इसके एक शेयर का प्राइस 800-900 रुपये के आसपास हुआ करता था। समझिए कितने कम समय में 10 माह के अंदर ही इसने अपने पैसों को 3 गुना से भी अधिक किया है। और देखिए इसका एक साल का रिटर्न देखेंगे तो 185% के आसपास है, मान लीजिए 200% के आसपास, जैसे मैंने कहा 3 गुना किया है तो लगभग 200% के आसपास इसका साल भर का रिटर्न है, काफ़ी शानदार है। लेकिन इसका शेयर प्राइस भी काफ़ी अधिक है, शेयर प्राइस बहुत बढ़ गया है और इसके ऊपर कर्जा भी है 43,545 करोड़ रुपए का। ये डेप्ट आप ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं adani power के बारे में। समझिए, Adani power thermal power plant producer company है, कोयला से बिजली बनाया जाता है उसको थर्मल पावर प्लांट कहते हैं। और देखिए ये ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन का काम नहीं करता है, यह जो बिजली बनाता है थर्मल पावर प्लांट से उसको ट्रांसमिट करने के लिए और लोगों के घरों तक पहुंचाने के लिए इसके पास एक अलग कंपनी जिसका नाम है अडानी ट्रांसमिशन। तो बेसिकली अडानी ग्रुप के पास 3 कंपनियां हैं पावर सेक्टर में, अडानी ग्रीन जो रिन्यूएबल एनर्जी का इससे बिजली बनाती है, और adani power जो थर्मल पावर प्लांट से बिजली बनाता है, तथा इस बनाए हुए बिजली को लोगों के घर तक पहुंचाने के लिए एक अलग कंपनी है अडानी ट्रांसमिशन। adani power के समझिए इसका एक शेयर का प्राइस है 280 रुपया, जबकि इसी साल जनवरी में आप देखेंगे तो इसका एक शेयर का प्राइस हुआ करता था 100 रुपये के आसपास, और अभी अप्रैल चल रहा है। समझिए कितने कम समय में इसने अपने पैसों को लगभग 3 गुना कर दिया। देखिए ये 300 के आसपास होने जा रहा है। इसका एक साल का रिटर्न है 200%, जैसे मैंने कहा तीन गुना कर दिया है तो 200% का मतलब 3 गुना। और समझिए कर्जा है इसके ऊपर 52,748 करोड़ रुपए का। समझिए अब बात करते हैं tata power कंपनी की। तो Tata power company thermal power plant, hydro और रिन्यूएबल एनर्जी तीनों से बिजली बनाता है। जबकि आप देखेंगे अडानी ग्रुप में क्या है कि थर्मल पावर प्लांट से बिजली बनाने के लिए अलग कंपनी है, इसके पास हाइड्रोकार्बन से बिजली नहीं बनाता, यानी कि पानी से जो बिजली बनाया जाता है, और रिन्यूएबल एनर्जी से बिजली बनाने के लिए इसके पास अलग कंपनी है। tata power का जो टोटल कैपेसिटी है इन तीनों से टोटल कैपेसिटी है 12,808 मेगावाट। 12,808 मेगावाट काफ़ी अधिक होता है। अब अडानी ग्रीन और adani power की बात करें तो दोनों मिलाकर यह लगभग 16-17 हज़ार मेगावाट की बिजली प्रोड्यूस करते हैं, उसके मुकाबले थोड़ा सा यह कम है। तो आप देख रहे हैं ये कंपनी भी तो एक है, लेकिन एक ही कंपनी में आपको सारा चीज़ मिल जा रहा है। एक बात और समझिए, ये जो बिजली बनाता है थर्मल पावर प्लांट से और रिन्यूएबल एनर्जी से और हाइड्रोकार्बन से, यह बिजली ट्रांसमिट करने का और डिस्ट्रीब्यूशन करने का काम खुद ही करता है, इसके पास कोई दूसरा अलग से कंपनी नहीं है ट्रांसमिट करने के लिए। जबकि adani power के पास एक अलग से दूसरी कंपनी है बिजली को लोगों के घर तक पहुंचाने के लिए। तो ओवरऑल अगर बात करें, ऑल इन वन फैसिलिटी आपको यहाँ एक ही कंपनी में देखने को मिल जा रहा है। और इसका शेयर प्राइस देखेंगे तो सिर्फ 242 रुपया है, इससे थोड़ा कम है लेकिन लगभग लगभग बराबर ही है। और यहाँ देखेंगे तो इसका शेयर प्राइस अभी जैसे मई शुरू होने वाला है, पिछले साल जब आप मई में चल जाएंगे, मई 2021 में, तो उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस, एक शेयर का प्राइस 105 रुपये के आसपास हुआ करता था। तो समझिए साल भर में इसने भी अपने पैसों को लगभग 2.5 गुना कर दिया है।
इसका एक ईयर का रिटर्न देखेंगे तो 150%, मतलब 2.5 गुना कर दिया है, तो 2.5 गुना का मतलब क्या हुआ, 150% के आसपास हुआ। और ये है भी एक साल का रिटर्न इतना। अब समझिए इसके ऊपर कर्जा है 49,060 करोड़ रुपए का कर्जा। देखिए इस दोनों कंपनियों से इससे थोड़ा सा अधिक है, लेकिन इससे बहुत कम है। और लगभग देखें तो इस एक कंपनी में जब सारी फैसिलिटी मिल रही है उसके मुकाबले इन दोनों कंपनियों से अगर कंपैरिजन करें तो कर्जा इसका काफ़ी कम है। तो इतनी बातें मैंने आपको बताई। अब आप खुद से कंपैरिजन कीजिए कि आपको किस में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, tata power में कि अडानी ग्रुप की जो कंपनी है इनमें। समझिए, मेरा अगर पर्सनल ओपिनियन आप जानना चाहेंगे तो मेरा सुझाव रहेगा आप tata power में इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। ऐसा इसलिए क्योंकि टाटा, रतन टाटा सर की कंपनी है, इस पर लोगों का ट्रस्ट है और ये तब से बाजार में है जब से अभी adani power को लोग कोई जानता भी नहीं था। adani power, अडानी ग्रीन को तो लोग अभी से जानना शुरू किए हैं, ये पहले से है। दूसरी बात, आपको अगर अडानी ग्रुप के कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना होगा पावर सेक्टर के लिए तो आपको अडानी ग्रीन में अलग करना होगा, adani power में अलग करना होगा, अडानी ट्रांसमिशन में अलग करना होगा और इसके लिए आपका इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लग जाएगा। जबकि ये सारी फैसिलिटी tata power में एक ही जगह मिल रही है। और जब आप अलग अलग कंपनियों में उतना रुपये लगाइएगा तो उतना रुपये को अगर एक साथ आप एक ही कंपनी में लगा देते हैं तो आपका जो रिटर्न मिलेगा इन तीनों कंपनियों से अधिक मिलेगा। और जो कंपाउंडिंग का पावर होता है, टोटल रुपया जब एक ही जगह लगाएंगे तो इन तीनों कंपनियों से अधिक वो पावर देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल बात करें तो आप tata power में आप देखिए, चुनाव आपको करना, आप इसमें लगाना चाहें जिसमें आप चाहें, आप स्वतंत्र हैं, उसमें पैसा लगा सकते हैं। लेकिन मेरा अगर सुझाव जानना चाहेंगे तो मेरा सुझाव रहेगा आप tata power में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी adani power भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, जहां आपकी मर्जी है वहां लगा दीजिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, वीडियो से कुछ सीखने और समझने को मिला होगा, जानकारी पसंद आई होगी। मन में कोई भी सवाल है, कन्फ्यूजन है तो आप मुझे comment में जरूर पूछिए, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाइए, जहाँ शेयर बाजार से संबंधित डेली का अपडेट आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। धन्यवाद, शुक्रिया।